दोस्तों, आज की कहानी है बहु तुम्हे तो ढंग से रोटी बेलनी भी नहीं आती। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। अरे सपना, ये क्या कर दिया, ऐसी कैसी रोटी बनाई, ना तो ये तरीके से सीखी हुई है ना ढंग से बेली हुई है। अभी जो तुमने चाय बनाई थी उसमें भी चीनी कम थी, मेहमान आए, थोड़ा ध्यान से काम करो। ऊपर तुम रहने दो, तुमसे नहीं होगा। अभी जब मैं बोलूँ तो प्लेट लगाने के लिए बाहर आ जाना, तुम वही कर सकती हो। सपना की सास ज्योति उस पर तेज चिल्लाकर बोली। आवाज इतनी तेज थी कि बाहर बैठे सभी मेहमान भी एक बारंगी बात करते करते रुक गए। इस तरह की सास की आवाज सुनकर सपना भी खड़े खड़े दूज गई। ज्योति तो अपनी मन की भड़ास सपना पर निकाल कर चली गई, लेकिन सपना की आंखों से जर जर आंसू बहने लगे। नादान सी उम्र में माँ बाप ने अपनी जिम्मेदारी किसी और के सर पर मंडकर जल्दी से शादी कर दी। शादी से पहले हमेशा अपने दोस्त सहेलियों और पढ़ाई में व्यस्त रहने वाली सपना ने कभी रसोई के कोई काम किए ही नहीं। सट मगनी पट ब्याह के चक्कर में सपना तब भी कुछ खास काम नहीं सीख पाई, लेकिन एक बहू की ऐसी मजबूरियां ससुराल में कोई नहीं समझता है। बल्कि उनकी अपेक्षा तो वही रहती है जो हमेशा से एक ससुराल वालों की अपनी बहू से होती आई है। लेकिन जैसे जैसे ज्योति जी को सपना के बारे में पता चलता गया, उन्हें सपना को प्यार से समझाने की बजाय उस पर हर वक्त गुस्सा करना शुरू कर दिया। पहले सपना को कोई काम नहीं आता था, अब सुबह से रात तक रसोई के कामों में उससे कहीं ना कहीं कुछ कुछ गलतियां होने लगी। जितनी गलतियां उसे होती उतना ही शादी उसके लिए दुख सौपन के रूप में बदलने लगता। आज सपना जी के घर पर किटी थी। उनकी किटी की सहेलियों के अलावा उनकी जेठानी सावित्री जी भी अपनी बहू रोशनी के साथ में आई थी। ज्योति जी सब सपना को डांट कर रसोई से चली गई। उसी समय सावित्री जी किसी काम से रसोई में गई। उन्होंने चुपके चुपके सपना को रोते हुए देख लिया। उस वक्त उन्हें बहुत दुख हुआ। किटी के खत्म होती जब ज्योति जी की सारी सहेलियां चली गई तब सावित्री जी अपनी देवरानी के पास गई। किटी बहुत अच्छी होगी। ज्योति हाँ भाभी, सब कुछ बहुत अच्छे हो गया, गेम्स, खाना पीना सब बहुत अच्छे से हो गया। वैसे भी किटी की औरतें ऐसी होती है, घर की जरा सी कोई कमजोरी इनको पता चल जाए पूरे जंग भर में बातें उड़ा देती है। इसलिए मुझे उन औरतों के सामने तो प्रेजेंटेशन की बहुत फिक्र रहती है। ज्योति क्या ये प्रेजेंटेशन केवल तुम्हारा ही होना चाहिए, तुम्हारी बहू का प्रेजेंटेशन इसमें सम्मिलित नहीं है। कैसी बातें कर रही हैं भाभी आप, बहू इस घर का हिस्सा ही है। मैंने उसको अच्छे से अच्छे कपड़े और ज्वेलरी पहनाई थी, क्या एक सास का फर्ज नहीं होता है? ज्योति मैं कुछ समझी नहीं भाभी, तुम किस तरीके से सपना पर सिलाई, तुम्हें पता है वो वो वाला किस्सा। भाभी ये तो उसका रोज का ही काम है, सुबह से शाम तक इतनी गलतियां करती है कि मैं तो सर पकड़ लेती हूँ। इतनी बार उसको चाय बनानी सिखा दी है, लेकिन अभी भी उसे चाय में गलतियां होती रहती है। रोटी उसे बेलनी आती नहीं है, सब्जियां उसे ढंग से बनती नहीं है। पता नहीं मेरी पले कहाँ से बंद कर आई है ऐसी बहू। लेकिन ज्योति तब भी मेहमानों के सामने सपना पर इस तरीके से चिल्लाना उचित नहीं है। भाभी ये बात आप कह रही है, मैं आपकी बहू रोशनी की हकीकत अच्छे से जानती हूँ। शादी हुई थी जब चाय तो छोड़िए वह सादा सिकची भी नहीं बना सकती थी। आपने ये बात किसी को नहीं बताई। वह तो अब रोशनी की शादी को दो साल हो गए, इन दो साल में वह पारगत होगी, इसलिए अब रोशनी का केवल आपके द्वारा गढ़ा हुआ रूप ही सामने आता है। आपकी बहू में भी बहुत कमियां थी। बहुओं को तो जितना खींच कर रखो उतना ही बढ़िया है। बेमतलब से प्यार करने से सर पर चढ़ने में जरा भी देर नहीं लगती। ज्योति ने मुंह बिगड़ते हुए बोला, ज्योति यही तो समझा रही हूँ मैं तुमको, कमी बहू में नहीं उसके आत्मविश्वास में थी। दूसरे घर की लड़कियां आकर अक्सर नए माहौल को समझ नहीं पाती हैं। हर लड़की में ये गुण नहीं होते कि वह हर तरीके के माहौल में ढल सके। ऐसे में ससुराल में ढालने की जिम्मेदारी एक सास की बनती है। तुम्हारे सामने तो रोशनी साक्षात उदाहरण के तौर पर है। सोचो अगर मैं भी तुम्हारी जैसे रोशनी को हर बात पर डांटती तो वह कैसे कोई काम करने की हिम्मत कर पाती। मेरी बहू में कभी कोई कमी नहीं रखी, लेकिन हाँ उसके आत्मविश्वास में ज़रूर कमी थी और एक माँ होने के नाते मैंने उसके आत्मविश्वास को बढ़ाने में मदद करी है, ना कि उसको दूसरों के सामने हमेशा परफेक्ट बहू बनाने की। तुम्हें अपना मानकर मैंने तुम्हें राय दे दी। सपना तुम्हारी बच्ची से भी बढ़कर है। अगर आपको अपना मत और प्यार दोगी तो उसके आत्मविश्वास में बहुत बढ़ोतरी होगी। नहीं तो जिस तरीके से आज तुमने किटी की औरतों के सामने अपनी बहू की बेइज्जती करी है तो समाज को कितनी देर लगेगी उसे गलत साबित करने में। बहू को भी प्यार और सम्मान की ज़रूरत होती है, जिससे वह भी सबको इसी सम्मान की दृष्टि से देख सके।
आगे फैसला तुम्हारा है। सावित्री जी अपनी देवरानी को समझ कर चली गई, लेकिन ज्योति जी का गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं हुआ था। जब वह सपना के कमरे में गई तो सपना सिसक सिसक कर रो रही थी। क्या हुआ सपना, क्यों रो रही है? ज्योति जी ने पूछा। नहीं मम्मी, बस ऐसी आंख में कुछ चले गया था। सावित्री जी की बातें ज्योति के कानों में गूंज रही थी। एक बार फिर उन्होंने ठंडे दिमाग से अपनी जेठानी की बात सोची और अपनी बहू से बोली, सपना आज जो भी हुआ शायद कहीं ना कहीं गलती मेरी थी। ये जानते हुए कि तुम अभी रसोई के काम में पारंगत नहीं हो, मुझे तुम्हें रसोई में इस तरीके से अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। अभी तक जो भी हुआ सपना उसे हम बदल नहीं सकते, लेकिन आने वाला भविष्य हमारे हाथ में है। अब से मैं तुम प्यार से सभी काम सिखाकर तुम्हारे आत्मविश्वास में वृद्धि करूंगी, जिससे पल पल तुम्हें ये सब सामना नहीं करना पड़े। काम करोगी तभी तो गलतियां होगी और गलतियां होगी तभी तो उन गलतियों से सीखोगी। मैं सही कह रही हूँ। सपना अपनी सास की ऐसी बातें सुनकर सपना के चेहरे पर आज पहली बार दिल से मुस्कुराहट खिली थी। हाँ मम्मी, मैं भी वादा करती हूँ, अपनी पूरी कोशिश करूँगी अपने परिवार के माहौल में ढलने की और अपने यहाँ का सभी तरीके का काम समझने की। मुझे पता है बेटा, लड़की कौन सी बुरी नहीं होती है, बस हालत कुछ ऐसे होती है कि हमें समझने में देर लग जाती है। आज एक सास की समझदारी ने अपने घर को बिगड़ने से रोक दिया, तो ये सपना जैसी बहू आगे चलकर गलत और बेवकूफ़ बहुओं की श्रेणी में शामिल हो जाती।